नमस्कार, मैं चंदन उपाध्याय आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Psychology Wale Guru Ji में। आज की क्लास में हम M.A. 1st year प्रथम सेमेस्टर पेपर सेकेंड मनोविज्ञान के जिस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं वह है शोध रिपोर्ट लिखना, यानी कि राइटिंग अ research report. आप शोध कैसे लिखते हैं, उसके लिखने का नियम क्या है, इसके बारे में हम एक एक क्रम से बात करेंगे, ठीक है। इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। और ये जो पेपर सेकेंड रिसर्च का पेपर चल रहा है, ये हर विषय के लिए उतना ही महत्वपूर्ण है जितना कि मनोविज्ञान के लिए, क्योंकि ये रिसर्च का जो पेपर है वो सभी विषयों में एक पेपर रिसर्च का होता ही है। तो इसलिए सभी बच्चे इस रिसर्च के पेपर का जो भी क्लास अपलोड हो रहा है चैनल पे, उसको देखकर लाभान्वित हो सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं कि राइटिंग अ research report यानी कि शोध रिपोर्ट हम कैसे लिखते हैं। इसके पहले क्लास में हमने आपको बता दिया है कि शोध क्या होता है, शोध कितने प्रकार के होते हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप चैनल पर विजिट करके देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, ये अगर आप देखेंगे तो आपके M.A. प्रथम सेमेस्टर का ये पेपर सेकेंड है रिसर्च का, और उसी का यूनिट फर्स्ट का ये टॉपिक है शोध रिपोर्ट लिखना, ठीक है। तो ये इस, इस लिहाज से भी आपके लिए अच्छा होगा, अगर आप M.A. के स्टूडेंट हैं तो उस लिहाज से भी आपके यूनिट को भी कवर करने का हम प्रयास करेंगे। तो देखिए, किसी समस्या पर शोध करके उससे एक निश्चित निष्कर्ष निकाल निकाल लेना ही मनोवैज्ञानिक का उद्देश्य नहीं होता है। देखिए, बेसिकली शोध में क्या होता है, कोई समस्या होता है, उसी समस्या का समाधान प्राप्त करने के लिए एक मनोवैज्ञानिक या शोधकर्ता क्या डाटा कलेक्शन करता है और उसी डाटा कलेक्शन यानी कि आंकड़ों का संग्रह करके उसी के आधार पर क्या है वो निष्कर्ष निकालता है। तो यहाँ पे कहा, कहा जा रहा है कि एक शोधकर्ता का केवल एक ही यही उद्देश्य नहीं होता है कि वो क्या है, किसी समस्या या किसी समस्या पर शोध करके उससे एक निश्चित निष्कर्ष प्राप्त करे, बल्कि उसे एक वैज्ञानिक ढंग से रिपोर्ट करना भी उसका एक प्रमुख उद्देश्य होता है। जैसे आपको एक एग्जाम्पल के रूप में देखते हैं कि तमाम तरह के व्यंजन या पकवान आपके सामने रखे हुए हैं, वो उनका महत्व तो उसी प्रकार से नहीं होता जब तक कि आप उसको एक अच्छे से सिस्टम में क्या है उसको आप नहीं डाल देते। ठीक इसी प्रकार से शोध रिपोर्ट होता है। अब बात करते हैं कि रिपोर्ट क्या होता है, शोध क्या होता है। ठीक है, तो शोध के बारे में हमने काफ़ी डिटेल में बताया है, चैनल पे आप जाके वीडियो मिल जाएगी, आप देख लीजिएगा। रिपोर्ट आपको बताते हैं, जैसे आप पुलिस में जाते हैं, थाने में जाते हैं रिपोर्ट लिखाने, तो रिपोर्ट में आप क्या लिखाते हैं, रिपोर्ट में जो घटना हुई रहती है उसकी मुख्य मुख्य बातें आप लिखाते हैं, ठीक है, लिखाते हैं जिससे कि जो सामने अधीक्षक हो या थाना अध्यक्ष हो उसको देखते ही पता लग जाए कि मामला क्या है। ठीक उसी प्रकार से आपके शोध का report writing होता है कि उसमें क्या है, शोध का मुख्य मुख्य चीज होता है, एक पूरा खाका होता है, जिससे कि कोई भी अगर देखे तो वो ये पता लगा लगा ले कि आखिरकार की शोध हुआ किस पे है और शोध में क्या-क्या बातें सम्मिलित है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इस रिपोर्ट का मूल उद्देश्य क्या होता है, अन्य लोगों को यह बतलाना होता है कि शोधकर्ता द्वारा अमुक समस्या, जो समस्या लिया है उसी को अमुक समस्या का समाधान किस ढंग से किया गया है। इससे वैज्ञानिक ज्ञान का प्रसार होता है। ठीक है, इससे क्या होता है, वैज्ञानिक ज्ञान का प्रसार होता है। क्यों प्रसार होता है? क्योंकि शोध रिपोर्ट विज्ञान द्वारा बताया गया जो नियम है आ, या अमेरिकन मनोवैज्ञानिक संघ द्वारा जो, द्वारा जो बताया गया नियम है उसी के हिसाब से लिखा जाता है। ठीक है, एक अच्छी रिपोर्ट में अन्य बातों के अलावा क्या होता, क्या होना चाहिए, स्पष्टता होना चाहिए। एकदम स्पष्ट आपका शोध रिपोर्ट होना चाहिए। उसमें देखते ही एक, एक पर्यवेक्षक को वो समझ जाए कि इसमें क्या-क्या मुख्य बातें हैं। और क्या होना चाहिए, यथार्थता होना चाहिए। जो आपका शोध रिपोर्ट है वो यथार्थ से जुड़ा होना चाहिए, न कि उसमें आप अनर्गल बातें, अयथार्थ बातें उसमें आप शामिल करें। साथ ही साथ संक्षिप्तता होना चाहिए, ज़्यादा ब्राड में भी नहीं होना चाहिए आपका शोध रिपोर्ट, एक संक्षिप्त में वो आपका पूरा रिपोर्ट होना चाहिए। जिससे कहा जाता है, कहावत है कि गागर में सागर भरना, तो ठीक इसी प्रकार से शोध रिपोर्ट आपका शोध का गागर में सागर है। ठीक है, आगे हम देखते हैं आ, ये क्या होता है, एक अच्छे रिपोर्ट का, शोध रिपोर्ट का एक तीन प्रमुख गुण होता है, स्पष्टता, यथार्थता तथा संक्षिप्तता। आगे बढ़ते हैं, छात्रों की सुविधा के लिए या ऐसे व्यक्ति जो रिसर्च करना चाहते हैं, जो राइटिंग, जो जिसको रिसर्च का report writing नहीं आता है लिखने, कैसे शोध रिपोर्ट को हम लिखें, ठीक है, उनकी सुविधा के लिए अमेरिकन मनोवैज्ञानिक संघ एपीए उन्नीस सौ तिरासी के प्रकाशन मैनुअल, ठीक है, प्रकाशन मैनुअल के उपयुक्त चरणों को निम्नलिखित तालिका द्वारा बताया गया है। यानी कि छात्रों के सुविधा के दृष्टिकोण से और साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति जो रिसर्च करना चाहते हैं उन सभी के लिए समान चीज़ों के लिए एक जो है उन्होंने प्रोफार्मा तैयार किया है। किसने तैयार किया है? एपीए, अमेरिकन मनोवैज्ञानिक संघ ने, जिसका प्रयोग क्या है, विभिन्न देशों के सभी मनोवैज्ञानिक या रिसर्चर करते हैं। तो आज के क्लास में हम इसी प्रोफार्मा के बारे में हम बात करेंगे, इसी के माध्यम से हम बात करेंगे कैसे आप अपने रिसर्च का report writing लिख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम शुरू करते हैं, कहाँ शुरू करते हैं, शीर्षक पृष्ठ। ये तो आपको पता होगा, कोई किताब हो या कोई आपका शोध हो, सबसे पहले आपको क्या होता है, टाइटल पेज होता है। शुरू में सबसे पहले टाइटल पेज होता है। जैसे हमने एक किताब यहाँ पे लिया, ठीक है, तो ये शुरू में क्या है, ये शीर्षक पृष्ठ है, क्या है ये, टाइटल पेज होता है, ठीक है। उसी तरह आपके रिसर्च में भी क्या होता है, शीर्षक पृष्ठ होता है। देखिए शीर्षक पृष्ठ में क्या लिखा जाता है, शीर्षक पृष्ठ में तो सबसे पहले क्या करेंगे, एकदम आपके जो पेज पृष्ठ है उसके ऊपर क्या लिखेंगे आप, अपना शीर्षक लिखेंगे। जो आपका शोध का समस्या है उसको ब्रीफ में करके आप शीर्षक लिखेंगे, ना कि आप पूरी समस्या को लिखेंगे। जैसे कि आपका है, मान लीजिए समस्या हम लेते हैं ये कि वाराणसी जनपद के सरकारी तथा गैर सरकारी शिक्षकों की व्यावसायिक संतुष्टि का तुलनात्मक अध्ययन, तो इतना आप नहीं लिखेंगे, आप मुख्य मुख्य बातें लिखेंगे। आप क्या लिखेंगे, सरकारी तथा गैर सरकारी विद्यालयों के शिक्षकों की व्यावसायिक संतुष्टि का, व्यावसायिक की व्यावसायिक संतुष्टि का अध्ययन करना, बस, ठीक। उसके बाद क्या लिखा जाएगा, लेखक का नाम तथा संबंधन, यानी कि जो रिसर्च कर रहा है या जो बुक पब्लिश कर रहा है उसका नाम रहेगा तथा वो किस कॉलेज से जुड़ा हुआ है, ठीक है। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति बी एच यू में पढ़ रहा है, वहाँ पे वो रिसर्च कर रहा है, पी एच डी कर रहा है, तो वो क्या लिखेगा, वो पहले ऊपर अपना नाम लिखेगा, फिर उसके नीचे पूरा बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी वो करके लिखेगा। फिर उसके बाद आता है सतत शीर्षक आता है, जिसको रनिंग हेड कहते हैं। ये जो होता है ये आपको हर एक पेज पे ऊपर होता है, ठीक है। यहाँ पे जैसे मान लीजिए ये आपका एक पेज हो गया, ठीक है, ये आपका पेज हो गया, तो यहाँ पे क्या होगा, रनिंग हेड होगा। हर एक पेज पे रनिंग हेड होता है, जिससे जो देखने वाला होता है उसको पता चल जाता है कि ये शोध किसका है और किसके शोध पे किया जा रहा है, ठीक। ये ऐसे हो गया। अब इसके बाद अगला हम लिखते हैं आभारोक्ति यदि हो, ठीक है। यदि आपने अपना जो रिसर्च किया है, आपने जो अपना शोध किया है, यदि आपने उसमें किसी का हेल्प लिया है, किसी के साथ मिलकर किया है, तो उसको भी अगर आप अपना आभार व्यक्त करना चाहते हैं, उसके प्रति अपना कृतज्ञता व्यक्त करना चाहते हैं, तो उसको भी आप क्या है दो चार लाइन में, पांच लाइन में यहाँ पे आप लिखेंगे। तो ये तो बात हो गया क्या है, शीर्षक पृष्ठ में आप क्या लिखेंगे, ठीक। अब दूसरा आता है एब्स्ट्रैक्ट आता है। अब ये एब्स्ट्रैक्ट क्या होता है, तो इसको अच्छे से समझने के लिए हमने इसके बारे में आपको यहाँ पे लिख दिया है। चलिए देखते हैं कि एब्स्ट्रैक्ट क्या होता है। देखिए एब्स्ट्रैक्ट किए गए शोध के प्रमुख बिंदुओं का एक सारांश होता है। समझ गए आप, जो शोध आपने किया है उसके प्रमुख बिंदुओं का एक सारांश क्या होता है, एब्स्ट्रैक्ट होता है। इसमें क्या होता है, इसमें सामान्यतः 12 से 15 पंक्तियां ठीक है, यानी 100 से 120 शब्द से अधिक नहीं होना चाहिए। एब्स्ट्रैक्ट में कितना नहीं होना चाहिए? 12 से 15 लाइन और 100 से 120 शब्द से अधिक नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, इसमें शोध के उद्देश्य को एक या दो पंक्ति में क्या लिखा जाएगा? इसमें शोध का उद्देश्य लिखा जाएगा एक या दो लाइन में। कार्यविधि यानी कि प्रोसीजर को पांच से छह लाइन में आप लिखेंगे। परिणाम को आप दो से तीन लाइन में लिखेंगे तथा निष्कर्ष को एक लाइन में आपको लिखना चाहिए। ये क्या किसका सुझाव है, किसके द्वारा बताया गया है? अमेरिकन मनोवैज्ञानिक संघ द्वारा बताया गया है। अमेरिकन मनोवैज्ञानिक संघ के अनुसार, प्रकाशन मैनुअल के अनुसार एब्स्ट्रैक्ट को क्या होना चाहिए? संक्षिप्त होना चाहिए। क्या होना चाहिए? क्या होना चाहिए? संक्षिप्त होना चाहिए। और क्या होना चाहिए? यथार्थ होना चाहिए। और क्या होना चाहिए? तेजी से समझने लायक तथा ज्ञानप्रद होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपने ऐसा Research report तैयार की कर दिया कि व्यक्ति क्या है उसको उसी में उलझ जा रहा है। ऐसा आपका Research report आपको लिखना चाहिए कि व्यक्ति इसको समझे तो जल्दी से वो उसको समझ जाए कि उसमें आप क्या बातें कहना चाहते हैं। वही बात हो रहा है। तो अब आप समझ गए होंगे कि एब्स्ट्रैक्ट क्या होता है, इसमें क्या लिखा जाता है। आगे हम बढ़ते हैं आमुख, जिसको इंट्रोडक्शन कहते हैं। इसको कहीं कहीं भूमिका भी कहा गया है, लेकिन एपीए ने प्रयोग किया है आमुख यानी कि इंट्रोडक्शन। अब आप इंट्रोडक्शन में क्या लिखेंगे? पहले आप समस्या का उल्लेख करेंगे। पहली हेडिंग हो जाएगी आपकी समस्या का उल्लेख। क्या आपका समस्या है उसका आप क्या है उल्लेख करेंगे, वर्णन करेंगे। दूसरे हेडिंग में क्या लिखेंगे आप? साहित्य की पृष्ठभूमि समीक्षा। अब साहित्य की पृष्ठभूमि या समीक्षा आप क्या होता है, ये क्या होता है? तो ये ये होता है कि आप जिस भी टॉपिक पे शोध कर रहे हैं, ठीक है, उससे रिलेटेड जो पहले शोध हो चुके हैं या उस टॉपिक से रिलेटेड जो भी कंटेंट आपको कहीं भी मिलते हैं उनको क्या है आप अच्छे से पढ़िए, उनका रिव्यू करिए, उससे नॉलेज प्राप्त करिए और उसमें जो भी गलती हो गया रह गया है, जो भी कमी छूट गया है, उसको क्या करिए, उसको आप अपने शोध में पूरा करिए। इस इसलिए इसको क्या है यहाँ पे साहित्य की पृष्ठभूमि और समीक्षा कहा जाता है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला हेडिंग में आप क्या लिखेंगे? उद्देश्य एवं परिकल्पना। आप अपने शोध का उद्देश्य बनाएंगे और उसी उद्देश्य को लेकर आप चलेंगे और जब आप निष्कर्ष आपका आएगा तो आप देखेंगे कि हमने जो उद्देश्य बनाया था तो वो कहाँ किस हद तक पूरा होता है। ठीक है, तो आपके शोध के कुछ उद्देश्य भी होंगे जिसको आप इस हेडिंग में पॉइंट आउट करेंगे और साथ ही साथ आप इसमें अपने प्राकल्पना भी, जिसको हाइपोथेसिस कहते हैं, इसको भी बनाएँगे, इसको भी लिखेंगे। हाइपोथेसिस दो प्रकार के हाइपोथेसिस आप लिखेंगे, एक मुख्य परिकल्पना लिखेंगे और एक क्या लिखेंगे, एक शून्य परिकल्पना लिखेंगे। इतना बात इसमें आप लिखते हुए आप आगे चौथे हेडिंग में आ जाएँगे, जो आपका विधि यानी कि मेथड होता है। अब आप शोध को करने के लिए कौन सी विधि का इस्तेमाल किया है, किस टूल का सहायता लिया है, सबका वर्णन आपको इसी हेडिंग में करना होगा। सबसे पहले प्रयोजन डिसाइड कर लेते हैं ना कि आपने अपना जो शोध किया है उस शोध को करने के लिए, डाटा कलेक्शन करने के लिए आपने प्रयोज्य के रूप में किसको लिया है। जैसे अभी हमने आपको एक समस्या बताया कि वाराणसी जनपद के सरकारी तथा गैर सरकारी माध्यमिक विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों की व्यावसायिक संतुष्टि का तुलनात्मक अध्ययन। तो इस समस्या में हमने क्या है, प्रयोज्य किसको लिया है, बनारसी बनारस जनपद के जितने भी सरकारी तथा प्राइवेट स्कूल है उनमें जो शिक्षक कार्य करते हैं उन सभी शिक्षकों को अपने प्रयोज्य के रूप में लिया है। ठीक है, तो इस प्रयोज्य का नाम क्या है, समान क्या उसका आयु है, क्या लिंग है, और आर्थिक स्थिति क्या है, मानसिक स्थिति क्या है, इस सब का वर्णन क्या है आप प्रयोज्य के अंतर्गत आप करेंगे। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें क्या करेंगे आप, उपकरण यदि हो, यदि आपने किसी टूल की सहायता से आ, आप अपना शोध किया हो, अपने शोध का डाटा कलेक्शन किया हो, तो आप कहाँ लिखेंगे, उपकरण में लिखेंगे। जैसे मान लीजिए आप किसी व्यक्ति का बुद्धि परीक्षण कर रहे हैं, किसी व्यक्ति का अभिवृत्ति परीक्षण कर रहे हैं, तो उसके लिए मापनियाँ बनी हुई है, उसके लिए टूल बना हुआ है। तो आपने जो टूल अपने शोध में प्रयोग किया उसके बारे में आप यहाँ पे संक्षिप्त में लिख दीजिए। अगला क्या है, डिजाइन। डिजाइन यदि हो, अब डिजाइन क्या होता है, अगर आपसे पूछा जाए कि डिजाइन किसे कहते हैं तो आप कहेंगे कि किसी भी चीज़ पे जो है एक अच्छी सी कलाकृति जो होती है उसी को डिजाइन कहा जाता है। लेकिन रिसर्च में क्या होता है, रिसर्च में भी वही है लेकिन थोड़ा हट के है। रिसर्च में ये होता है कि जैसे घर बनवाने के पहले आप एक नक्शा बनवाते हैं कागज़ पे, फिर उसको क्या है आप ज़मीन स्तर पे साकार रूप देते हैं। ठीक उसी प्रकार से आप रिसर्च करने के पहले एक प्लानिंग करते हैं, एक योजना बनाते हैं, फिर उसके बाद क्या है आप शोध को मूर्त रूप देखते हैं, वही आपका क्या है डिजाइन हो गया। अब कार्यविधि यानी कि प्रोसीजर में आप क्या अपनाएँगे, प्रोसीजर में आपने कैसे आपने अपने टूल का इस्तेमाल प्रोजेक्ट पे किया, ठीक है, क्या क्या उसके चरण रहे, कितने मिनट आप प्रोजेक्ट को विराम दिया, परिस्थिति कैसी थी, नियंत्रित थी कि अनियंत्रित थी, इन सभी का वर्णन क्या है आप प्रोसीजर में करेंगे। आप कैसे अपना जो है डाटा कलेक्शन कर रहे हैं इसका वर्णन क्या है आप प्रोसीजर में करेंगे।
अगला क्या है, परिणाम या कि रिजल्ट। अब डाटा कलेक्शन आपका हो गया तो आप क्या करेंगे, रिजल्ट वाला सेक्शन डालेंगे, हेडिंग रिजल्ट लिखेंगे। इसमें क्या करेंगे, टेबल बनाएंगे एवं चित्र बनाएंगे। टेबल माने तालिका, जो डाटा कलेक्शन हुआ है ना तो उसका आप तालिका बनाएंगे और क्या है, जहां चित्र बनाने की जरूरत होगी उसका आप चित्र भी बना देंगे, यानी कि जो ज्यामितीय चित्र बनता है ग्राफ पेपर पे उसको भी आप बनाएंगे। ठीक, अगले आगे आप क्या करेंगे, सांख्यिकी प्रस्तुति। अब आपको जो डाटा कलेक्शन हुआ है उस डाटा कलेक्शन के आधार पे अपने शोध में आप जो भी कुछ सांख्यिकी प्रक्रम को अपनाएंगे उन सभी का वर्णन आपको करना है। जैसे कि आपने मध्यमान का इस्तेमाल किया, आपने स्टैंडर्ड डेविएशन का आपने किया, आपने टी टेस्ट का किया, उन सभी का आप फार्मूला सहित कैसे किया उस सवाल सभी को आपको आपको इसमें लिखना होगा। सांख्यिकी प्रस्तुति जिसको कहा जाता है। अब इतना तो आप लिख लेंगे परिणाम में। अब इसके बाद आप हेडिंग डालेंगे विवेचना, जिसको डिस्कशन या तो व्याख्या कहते हैं। इसमें क्या लिखेंगे, प्राकल्पना का समर्थन या समर्थन। अब यहाँ पे आपको परिणाम प्राप्त हो गया। अब आप देखेंगे कि जो आपने नल हाइपोथेसिस बनाई थी वो क्या है, उसका समर्थन होता है या असमर्थन होता है। अगर नल हाइपोथेसिस आपका रिजेक्ट हो जाता है, अस्वीकृत हो जाता है, तो आपका मुख्य यानी कि मेन हाइपोथेसिस क्या होता है, वो स्वीकृत हो जाता है, एक्सेप्ट हो जाता है, यानी कि आपका रिसर्च सही है। और यदि नल हाइपोथेसिस आपका स्वीकृत हो जाता है, एक्सेप्ट हो जाता है, तो आपका मेन हाइपोथेसिस क्या होगा, मुख्य परिकल्पना वो आपका अस्वीकृत हो जाएगा, यानी कि आपका अभी अच्छे से नहीं हुआ है रिसर्च, कहीं ना कहीं कमी रह गई, तो फिर से आप शुरुआत करेंगे। तो यही इसमें प्राकल्पना का समर्थन या असमर्थन हम करते हैं। अब आगे इसी में एक हेडिंग डालेंगे हम, व्यवहारिक एवं सैद्धांतिक आशय। व्यवहारिक एवं सैद्धांतिक आशय क्या होता है, आपने जो शोध किया, ठीक है, जैसे मनोविज्ञान तो आप जानते हैं कि psychology is the क्या है, positive science of human behaviour. इसमें अप्लाइड भी किया जाता है, इसमें जो व्यक्ति सिद्धांत नियम बनते हैं उसको व्यवहार में पहले प्रयोग किया जाता है, फिर सिद्धांत नियम बनते हैं इसमें, ठीक है। तो इसका आप जो आपने जो शोध किया है, आप समाजशास्त्र के हैं, शिक्षा शास्त्र के हो, गृह विज्ञान किसी भी विषय के हो, आपने जो शोध किया है उसका व्यवहारिक क्या है, व्यवहारिक उद्देश्य क्या है, व्यवहारिक परिप्रेक्ष्य क्या है, आ, व्यक्ति के व्यवहार में किस तरह से वो परिवर्तन होता है। जैसे कोरोना आया था तो कोरोना को रोकने के लिए वैज्ञानिकों ने जी तोड़ मेहनत करी, किया, अध्ययन किया, तब क्या है कोरोना से संबंधित उन्होंने वैक्सीन वैक्सीन बनाया, जिससे क्या है करोड़ों लोगों की जान बची। तो यही इसका व्यवहारिक आशय है। तो आप अपने शोध का भी व्यवहारिक आशय लिखेंगे और सिद्धांत से के दृष्टिकोण से आपका शोध कितना महत्वपूर्ण है इसके बारे में भी आप लिखेंगे, ठीक है, दोनों। अब हम अगला आ जाएंगे अपना हम निष्कर्ष यानी कि कंक्लूजन हम अब इसमें अपने चीज़ों को हम समराइज करेंगे या कंक्लूलाइज करेंगे, ठीक है। इसमें हम पहले लिखेंगे संदर्भ यानी कि रेफरेंस। अब आपने अपने शोध को करने के लिए जहां जहां से मैटर लिए हैं, किताबों से, मैगजीन से, वेबसाइट से, जहां जहां से आप लिए आपने चीज़ों को लिया है, आप क्या करेंगे उसको रेफरेंस के रूप में यहाँ पे इस हेडिंग में लिखेंगे। अब वो कैसे लिखाएगा, मान लीजिए आपने किसी बुक से सहायता लिया है तो बुक से सहायता लिया है तो उसको कैसे लिखा जाएगा। मान लीजिए आपने बुद्धि परीक्षण का किया, उसमें क्या है, आप अरुण कुमार सिंह का जो है सामान्य मनोविज्ञान का आपने किताब की सहायता ली है, तो आप सबसे पहले लिखेंगे, क्या लिखेंगे आप, सिंह, ठीक है, सिंह ए के, ठीक। अब बुक का कब हुआ था पब्लिकेशन, मान लीजिए उन्नीस सौ सत्तानवे में, ठीक, ऐसे। अब बुक का क्या नाम है आपके, मान लीजिए जनरल psychology, ठीक है, ये हो गया जनरल psychology, ठीक। अब जनरल psychology के बाद अगर कोई पब्लिकेशन है, ठीक है, मान कोई पब्लिकेशन है तो यहाँ पे पब्लिकेशन का नाम भी आप लिख देंगे, ठीक। ऐसे रेफरेंस आपका लिखाता है, संदर्भ ग्रंथ ऐसे लिखाता है, ठीक। इतना तो आपको संदर्भ, जो भी आपने जहां भी जिस किताब से, जिस मैगजीन से, जिस वेबसाइट का आप इस्तेमाल किया, उस सबके बारे में आप संदर्भ में लिख दीजिए। अब सबसे लास्ट हेडिंग होता है आपका परिशिष्ट। अब परिशिष्ट में आप क्या लिखेंगे, परिशिष्ट में आपको लिखना होता है आपने जो भी प्रपत्र का या मैनुअल की सहायता से आपने चीज़ों को, अपने शोध को किया है, उसका जो है फोटो कॉपी या उसका पूरा क्या हूबहू आप परिशिष्ट में लगाएंगे। बाकी जो कंप्यूटरी, कंप्यूटर से संबंधित होता है या जो आपने सांख्यिकी गणना किया है उससे संबंधित चीज़ों को कहाँ आप लगाएंगे, परिशिष्ट में लगाएंगे। इस तरह से आपका क्या है, रिसर्च का report writing लिखा जाता है। ये तरीका होता है। ये तरीका किसने बताया है, ये तरीका बताया है अमेरिकन मनोवैज्ञानिक संघ एपीए उन्नीस सौ तिरासी ने, जिसका प्रयोग सभी मनोवैज्ञानिक, चाहे वो ब्रिटेन के हो, चाहे इंग्लैंड के हो, चाहे अमेरिका के हो, वो सभी इसका इस्तेमाल रिसर्च का report writing लिखने में करते हैं। तो आशा करते हैं कि आपको आज के क्लास देखने के बाद ये पता चल गया होगा कि कैसे भी रिसर्च का, कैसे रिसर्च का report writing आप करते हैं, शोध का आप रिपोर्ट कैसे लिखते हैं, आपको पता चल गया होगा। अगर फिर भी आपको कोई कंफ्यूजन हो, अगर हो तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। तो आज की क्लास में इतना ही, मिलते हैं हम अपने अगले क्लास में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।